दोस्तों Himguard Electronics में आपका बहुत बहुत स्वागत है। जब भी आप दोस्तों एक elbow या टी elbow purchase करो तो उसको ध्यान से लें। कई बार एक elbow आपको पाँच सौ रुपये की पड़ जाती है। कैसे, वो मैं आपको बताता हूँ, ये वीडियो देखिए। दोस्तों आज हमें एक स्कूल से फ़ोन आया कि आरओ सिस्टम में जो हम पाइप आरओ पंप की इनपुट पे लगाते हैं वो बार बार स्लिप आउट होकर बाहर निकल रही है। तो अक्सर जब ऐसा केस होता है उस केस में मेम्ब्रेन चोक हुई हुई होती है या फिर कोई और वजह हो सकती है, एफआर हो सकती है। लेकिन आज जो नया एक्सपीरियंस रहा है वो बिल्कुल अलग रहा है। ये दोस्तों हमने लास्ट ईयर लॉकडाउन से पहले वाटर फ़िल्टर लगाया था और हमें आज ही सुबह फ़ोन आया कि उनकी सेम प्रॉब्लम जो मैंने आपको मेंशन की है। तो जब हमने वहाँ देखा जाकर तो सिर्फ elbow जो है वो ब्रेक हो चुकी थी। अब क्यों हुई ये एक्सप्लेन करना मुश्किल है, लेकिन हमने वहाँ जाकर जो देखा elbow ब्रेक हो चुकी थी चुकी थी। जब हम उसको पाइप लगाते तो वो स्लिप आउट होकर बाहर निकल जाता था। आप भी एक बार देखिए दोस्तों, अब एक elbow पाँच सौ रुपये की कैसे पड़ जाती है कि जब आप इतनी दूर सर्विस करने जाते हो, अपने वर्कर को भेजते हो, टाइम वेस्ट होता है, तेल खर्चा आता है, उससे बेहतर है कि आप अच्छी क्वालिटी की elbow लगाओ। हमने भी अच्छी क्वालिटी की लगाई थी, लेकिन वो कैसे टूट गई पता नहीं। लेकिन जैसे ये elbow टूटी, मेरे पास इस तरह की आठ दस elbow इस ब्रांड की और पड़ी हुई थी, तो मैंने उनको साइड पे कर दिया कि अब हम इसको यूज़ नहीं करेंगे। आप भी यही दोस्तों कीजिएगा, जब भी आपको ये अगर किसी स्टॉक में प्रॉब्लम आने लगे elbow या टी, तो आप उस पूरे स्टॉक को ही साइड पे कर दें या वापस कर दें। दोस्तों अब हमने नई elbow लगाकर दोबारा टेस्ट किया उसको, अब बढ़िया चल रहा है। और हमने इसकी मेम्ब्रेन भी चेक की थी कि कहीं बैक प्रेशर की वजह से तो नहीं ख़राब हुआ, लेकिन दोस्तों प्रेशर ज़्यादा था, ये elbow उसको बियर नहीं कर पाई। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए Himguard Electronics और नोटिफिकेशन बेल जरूर प्रेस करें ताकि आपको हर नई से नई जानकारी मिलती रहे। Thank you.